Hi beautiful angels, welcome to the divine family. जय श्री कृष्णा। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, मजे में होंगे। तो ये है आज के लिए कौन सी एनर्जीज आपके लिए अवेलेबल, अवेलेबल हैं जो आपको स्पिरिचुअल ग्रोथ में, आपके करियर के लिए, आपके पैशन में आपको सक्सेस दिलवा सकती हैं, जहाँ पर भी आप सक्सेस देखना चाह रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कैंडल की कितनी ब्यूटीफुल लाइट आ रही है। तो स्टार्ट करते हैं आज की एनर्जी से। Six of cups, king of pentacles. यहाँ पर कोई ना कोई एनर्जी जो बहुत ज़्यादा इमोशनली फुलफिलिंग हीलिंग एनर्जी है, आपके हार्ट चक्रा की हीलिंग है। ये कोई आपकी, आपका फ्रेंड हो सकता है, आपका पेट हो सकता है, आपके टीचर या मेंटोर के साथ कनेक्शन हो सकता है। कुछ आपने स्टार्ट किया है तो आपके टीचर या मेंटोर, आपका पेट, आपके बच्चे हो सकते हैं जिनके साथ जो बहुत ज़्यादा हीलिंग एनर्जी है, या पास्ट में से कोई पर्सन आपके लिए आ रहा है आपको हील करने के लिए, आपको सपोर्ट करने के लिए। तो ये डिवाइनली गाइडेड सपोर्ट है और हेल्प है और हीलिंग है आप लोगों के लिए। और ये कोई ऐसी हॉबी या क्रिएटिव टैलेंट भी हो सकता है जो आप बचपन में आप बहुत खुश होते थे इस एनर्जी के साथ, जब आप पेंटिंग, ड्राइंग या किसी भी इस तरह की हॉबी को फॉलो करते थे, तो वो भी एनर्जी हो सकती है कि आपकी लाइफ में ये आपको फिर से इमोशनली और कंपैशनेट बनाने के लिए, हीलिंग के लिए, इमोशनल हीलिंग के लिए वापस आपकी लाइफ में आ रही है। बहुत लोगों के लिए मैं टीचर और मेंटोर की वो देखती हूँ, जब हम, हम लोग एज ए टीचर मेंटोर किसी गुरु से कनेक्ट होते हैं तो उनकी एनर्जी भी जो होती है उनके साथ कनेक्ट हो पाते हैं, उससे भी हमारी बहुत सारी हीलिंग होती है, स्पिरिचुअल ग्रोथ होती है। तो आपने अगर रिसेंटली कुछ ऐसा स्टार्ट किया है तो आप बहुत ज़्यादा इमोशनली ग्रो करने वाले हो इस रिलेशनशिप में। ये वो भी मुझे नज़र, नज़र आ रही है, कोई एनर्जी किसी रिश्ते में मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, कोई आपका बचपन का फ्रेंड हो सकता है, मिसअंडरस्टैंडिंग हुई तो वो मिसअंडरस्टैंडिंग दूर हो रही है, फिर से आप कनेक्शन में आ रहे हो।
हार्मनी है यहाँ पर रिलेशनशिप में अपने आप के साथ। ये आपका Divine के साथ भी प्यार हो सकता है कि आप दोबारा से किसी स्पिरिचुअल रूटीन को स्टार्ट कर रहे हो। जैसे मैंने भी बहुत दिनों बाद आज मेडिटेशन की है क्योंकि बहुत देर से समय नहीं मिल रहा था। तो वो Divine फिर से Divine कनेक्शन फील करना, वो हीलिंग एनर्जी को फील करना, वो भी हो सकता है। किस तरह से आपको इस एनर्जी के साथ काम करने से ये जो सपोर्ट सिस्टम आपके लिए भेजा जा रहा है आपको बहुत हेल्पफुल होगा किंग ऑफ पेंटिकल्स बनाने में। किंग ऑफ पेंटिकल्स अगेन बहुत ज़्यादा मैच्योर एनर्जी है, बहुत ज़्यादा you know ये एनर्जी आपको हेल्प करेगी आपको आगे बढ़ने में, आपको हीलर बनाने में। जो हीलर्स होते हैं वो सबसे पहले अपने आप को हील करते हैं और फिर हीलर बनते हैं, क्योंकि उनको चूज किया जाता है, वो उनका सोल पर्पस, लाइफ पर्पस बन जाता है। तो आपको या तो आपका टीचर, आपके मेंटोर, आपकी Divine आपको तैयार कर रहे हैं हीलर बनाने के लिए। शायद आपका हीलिंग में ही <laughs> ये अलार्म है इस बात का <laughs> कंफर्मेशन है कि आप हीलर हो या हीलर बनने जा रहे हो। ये कहीं ना कहीं Divine आपको हेल्प कर रहे हैं हीलर बनाने में। ये सपोर्ट सिस्टम आपको हेल्प करेगा। और ये पेंटिकल्स ये भी दिखाते हैं कि शायद आप, अगर आप किसी करियर में सेटिस्फाई नहीं हो रहे या फाइनेंसेस में आपके बहुत ज़्यादा you know problems चल रही हैं, चैलेंजेस चल रहे हैं, वो ये भी हो सकता है कि आपको स्पिरिचुअल पाथ पर अब चुना गया है, वहाँ पर जाकर एज ए हीलर आपको ये अबंडेंस आप क्रिएट करने वाले हो। और कईयों के लिए ये अपने खुद के एक्सपीरियंसेस आप देख सकते हो, बहुत मैच्योर पर्सन यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स में नजर आ रहा है, जिसके पास बहुत सारे दुनिया भर के <laughs> लाइफ एक्सपीरियंसेस हैं, जिससे वो लोगों को हील कर सकता है या कर सकती है। ओल्ड सोल हो आप, बहुत ओल्ड सोल है, सोल हो जिसने बहुत सारे लेसन सीखे हैं, हील किया है खुद को और विजडम से कनेक्ट किए हुए हो आप। तो पुराने जन्मों की जो ये विजडम है उसके साथ आप कनेक्ट कर रहे हो। यहाँ पर आपके स्पिरिट गाइड्स और वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आप देख सकते हैं। यहाँ पे डॉग्स हैं तो यहाँ पे भी अगेन डॉग है।
कहीं ना कहीं अपने डॉग के साथ भी, अपने पेट के साथ, कोई भी हो सकता है ये पेट, अपने पेट के साथ समय गुजारना भी बहुत ज़्यादा हीलिंग हो सकता है आपका। और वो फिजिकल रूप में आपके स्पिरिचुअल गाइड हो सकते हैं जो आपको गाइड कर रहे हैं अपने पैशन को फॉलो करने के लिए, अपनी क्रिएटिविटी को, अपनी जर्नी को फॉलो करने के लिए, जिस जर्नी पे आपको ये तैयार किया गया है। तो इस जर्नी में ही आपकी शायद सक्सेस लिखी हुई है। तो अगर ये कंफर्मेशन है कि अगर आप इधर उधर ढूंढ रहे हो अपनी सक्सेस को, अपनी सफलता को, अपनी हैप्पीनेस को, अपनी पैशन को, अपनी स्पिरिचुअल गिफ्ट्स को, Divine लव को, अगर आप इधर उधर ढूंढ रहे हो तो यहाँ पे ये कंफर्मेशन है आपको कि आपको अपने लाइफ पर्पस के साथ जुड़ने की ज़रूरत है, ये रिकग्नाइज करने की ज़रूरत है कि आप यहाँ पर क्या करने आए हो और आपका लाइफ पर्पस क्या है। तो आज आप किंग ऑफ पेंटिकल्स बहुत ज़्यादा अर्थी एनर्जी होती है, कहीं ना कहीं नेचर से कनेक्ट कीजिए, मेडिटेट कीजिए, हीलिंग है यहाँ पर बहुत सारी। जितना आप अपने आप को हील करोगे उतना ही आप अपने लाइफ पर्पस के साथ कनेक्ट होते जाओगे, और जितना आप अर्थ के साथ कनेक्ट करोगे उतना ही आप अबंडेंस अपनी लाइफ में क्रिएट कर पाओगे। जो पेंटिकल्स होते हैं वो भी अर्थी एनर्जी होती है। तो ये थी आज के लिए रीडिंग आप लोगों के लिए। Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Please gratitude ज़रूर पे कीजिए, और जिसकी भी अपनी विजडम के साथ मैं एवरीडे बोलती हूँ और कार्ड से इंफॉर्मेशन भी मुझे ऐसे मिलती है मैसेज कि जिसकी भी आप हेल्प कर सकते हैं इस पेंटिकल से, इस इंफॉर्मेशन से, इस गाइडेंस से, इस विजडम से, तो हेल्प ज़रूर कीजिए। जो भी आपके पास रिसोर्सेज हैं, जो भी आप शेयर करके किसी की हेल्प कर सकते हो वो ज़रूर कीजिए और ग्रेटिट्यूड ज़रूर पे कीजिए। ये नई एनर्जी और या फिर कोई ओल्ड एनर्जी आपकी लाइफ में बहुत सारा कंपैशनेट, बहुत सारी हीलिंग और लाइफ पर्पस को कनेक्ट करने वाली है। आप देख सकते हो ये लाइट को यहाँ पर <laughs> बहुत अमेजिंग आज वो आ रहा है, <laughs> इफेक्ट्स आ रहे हैं वीडियो में। Thank you again, thank you, thank you, thank you so much for watching and have a passionate and beautiful day. Bye for now.